नमस्कार, jharkhand में जैन धर्मावलंबियों का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल सम्मेद शिखर जी यानी पारसनाथ को लेकर पूरे देश भर में चर्चा है। सम्मेद शिखर को पर्यटन स्थल बनाने का देश भर में विरोध हो रहा है और जैन समाज सड़कों पर है। जैन मुनियों ने शांति की अपील की है। इस बीच सम्मेद शिखर जी पारसनाथ को पर्यटन का स्थल घोषित करने का लगातार विरोध हो रहा है। पारसनाथ में शांति है, सब कुछ सामान्य है, पर दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद सहित कई शहरों में जैन समुदाय के लोगों ने सड़क पर उतरकर अपना विरोध जताया है। प्रदर्शनकारियों ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को ज्ञापन सौंपा है। 2019 में केंद्र सरकार ने सम्मेद शिखर को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया था। इसके बाद jharkhand सरकार ने एक संकल्प जारी कर जिला प्रशासन की अनुशंसा पर इसे पर्यटन स्थल घोषित कर दिया है। प्रदर्शनकारियों का मानना है कि वह सम्मेद शिखर को पर्यटन स्थल घोषित करने के खिलाफ है। यह फैसला जैन समुदाय के भावनाओं के खिलाफ है। ये इनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाला कदम है। इससे तीर्थ को नुकसान होगा। प्रदर्शनकारियों का मांग है कि फैसला बदला जाए। जैन समाज के लोग jharkhand के राज्यपाल से मिलकर ज्ञापन सौंपेंगे। रांची में भी मौन जुलूस की तैयारी है। इस बीच श्वेतांबर सोसाइटी ने तीर्थ क्षेत्र के रूप में पारसनाथ के विकास की मांग की है। सम्मेद शिखर पारसनाथ के मसले पर दिगंबर और श्वेतांबर जैन समुदाय गोलबंद हो गए हैं। वह एक साथ इस लड़ाई को लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। जैन धर्मावलंबियों का साफ कहना है कि नोटिफिकेशन वापस होने तक शांतिपूर्ण विरोध जारी रहेगा। अब समझते हैं कि तीर्थ स्थान को पर्यटन स्थल घोषित करने से नुकसान क्या होगा। सरकार को इससे राजस्व मिल सकता है, मगर मौजूदा तीर्थ स्थल में गैर जैनियों का आवागमन बढ़ेगा, गैर धार्मिक कार्य होंगे, मांस और मदिरा का सेवन बढ़ेगा, ये पिकनिक स्पॉट हो जाएगा। इसलिए जैन धर्मावलंबियों का जो विरोध है वो जायज है। सरकार को भी अपना यह फैसला तुरंत वापस लेना चाहिए।